नमस्कार, मैं हुँ आपके साथ पूनम और आप देख नहीं है हिमाचल दस्तक्रा टीवी की प्रस्तुथी दस्तक दिन है और नई अश्पार सिंग, आइए नज़र डालते हैं आज के मुखे समचारों पर मैंटरिक का प्रीक्षा परिणाम घोशित, मैरिट में बेटियों ने फिर मारी बाजी, 5,617 को कमपार्टमेंट सावधान, सतलुज किनारे ना जाएं, कभी भी बर सकता है पानी, प्रशासन ने लोगों को किया सचे अमबोया में पानी के लिए प्रदर्शन, एक महीने से परिशान लोगों ने विभाग के खिलाफ खोला मूर्चा बिलासपुर में गाये को विसफोटक से जखमे करने वाला आरोपी, 14 दिन की नियाए खिरासत में टॉकडाउन में फरिश्टा बनकर आये विशार, 500 लोगों तक पहुंचाई दवाईया आपदा के वक्त गोटाले करने में माहीर भाजपा, पूरमंतरी कुल्वीब कुमारने कसा तंज और अब समाचार बिस्तार से बिवास अमरों में शामिल होने बाले बैंड वाजे बालों के लिए नए गाइडलाइन जारी कर दी गई है इन्हें कोविड गाइडलाइन का पालन करना अनिवारे है उपायुक्त उन्ना संदीब कुमार ने बताया कि कोई भी बैंड वाला कंटेन्मेंट जोन से नहीं होना चाहिए इसके लाबा कोई भी कुरोना संक्रिमित ब्यक्ती बादे यंतर नहीं बजा सकता बादे यंतरों को इस्तेमाल करने से पहले और बाद में उन्हें सैनिटाइस करना अनिवारे होगा इसके लाबा अपने बादे यंतरों को एक दूसरे से नहीं बदला जाएगा उपायुक्त ने कहा कि जब बैंड वाले बादेयंत्रों का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं तब भी उन्हें मास्क का प्रयोग करना होगा साथ ही शोचल डिस्टेंसिंग के नियम का पालन करना होगा अगर किसी ब्यक्ति को खांसी जुकाम वा बुखार जैसे लक्षन हो तब अपनी डॉक्टरी जांच तुरंत करवाई उन्हों ने कहा कि जिला प्रशाशन ने किसी भी विवास अमरों में शामिल होने के लिए 50 लोगों की सबिक्रिती परदान की है जिन में बैंड पार्टी भी शामिल है हिमाचल परदेश स्कूल शिक्षा बोड ने मंगल बार को मेटरिक का परिक्षा परिणाम घोशित कर दिया बोड चेर्में डॉक्तर सुरेश कुमार सोनी ने परिक्षा परिणाम घोशित करते हुए बताया पर 37 शात्रों ने जगा बनाई है जो कि पिछले बर्स की अपेक्षा आठ फिस्दी अधिक है। मैट्रिक की मेरिट में लड़कियों ने एक वार फिर से दबदबा बनाया है। मैरिट के पहले दस स्थानों पर 37 शात्रों ने जगा बनाई है जिन में से 23 लड़किया और 14 लड़की शामिल है। मैट्रिक की प् धर्मशाला द्वारा आज प्रदेश के एक लाग से अधिक दस्वी कक्षा के विध्यार्चियों का प्रिक्षा परिणांग भुश्वित किया गया है। मैं सभी उतीरण विध्यार्चियों को बहुप बहुप बधाई देता हूं। साथ ही मैं हिमाचल प्रदेश शिक्षा बोर के अधिक्ष डॉक्टर एसके सोनी और उनकी पूरी टीम को भी बधाई देता हूं। जिन्होंने अपने निकट वर्ती प्रदेशों के मुकाबले पर हिमाचल प्रदेश में रिकॉर्ड टाइम में पूरे पेपर्स का एकदाम लेने के बाद परिणाम घूशित किये हैं। इस वर्ष प्रिक्षा प्रिणाम 68% से अधिक रहा है और 37 विद्यार्थियों में टॉप 10 स्थान और जो है मेरित में नाम हाचल किया है। और उससे भी बढ़कर प्रसंता इस बात की है कि 37 विद्यार्थियों में से 23 विद्यार्थी छात्राएं हैं। 14 छात्रें। सावधान सतलुज किनारे न जाएं कभी भी बढ़ सकता है जलस्तर जी हाँ जाकडी विद्वत परियोजना के नाथपा बांध से कभी भी पानी छोड़ा जा सकता है जिससे इस खेत्र में सतलुज नदी में पानी का स्तर बढ़ सकता है इसके चलते प्रशासन ने लोगों से नदी किनारे ना जाने की अपील की है तहसीलदार रामपूर विपिन ठाकुर ने बताया कि SJBNL प्रशासन ने सूचना दी है कि बीते दिनों भारी वर्शा से बांध में पानी का स्तर बढ़ गया है जिसके कारण बांध से पानी को छोड़ा जाना जरूरी है उन्होंने ल अंगलवार को जलशक्ती विभाग के खिलाफ जम कर परदर्शन किया गामिनों का कहना है कि इनके वाड तीन कुरेवाली में एक महा से पानी की दिक्कत है इस बारे में विभाग को कई बार सूचित किया गया लेकिन उनकी समस्याएं जियों कीतियों बनी हुई है महिलाओं के एक्सियन जे एस वर्मा ने बताया कि उनके संग्यान में ये मामला नहीं है अगर ऐसे दिक्कत है तो एस जियों को कहकर तुरंत पानी की सप्लाई बहाल करवाई जाएगी बिलासपुर के ग्राम पंचायत डाहड में 25 मई को गाए के जबडे को विसफोटक से उड़ा देने वाले आरोपी नंदलाल को मंगलवार को अदालत में पेश किया गया अदालत ने उसे 14 दिन की नयाई खिरासत में भेज दिया उधर डियेसपी मुख्याले संजे शर्मा ने खबर की पुष्टी की है गोर हो ये मामला 25 मई को पेश आया था केरल में हचिनी के मामला सामने आते ही बिलासपुर का वीडियो भी सोचल मीडिया पर वाइरल हो गया वीडियो वाइरल होते सीम ने कारवाय करने के निर्देश दिये थे इसी के तहट आरोपी को गिरिफतार किया गया है जूता ठाना के अंतरगत गाय को खायल करने का मामला सामने आया था और इसमें पुलिस ने अभ्यूक्त को भीफतार किया था और जो आज तक जो था पुलिस रिमांड पे था उसे रिमांड खतम होने पर आज जुडिसल में स्टेट फर्स्ट क्लास गिलासपुर के नेले में पेश किया गया जहां अधालत ने अभिक्त को 14 दिन की नयाएक रास्त वी 22 जून तक नयाएक रास्त में पेश दिया है पिता समाद सेवी हैं धार्मिक हैं और बेटे ने भी पिता के पदचिन्हों पर चलते हुए समाद सेवा की भावना के साथ लौकडाउन वकर्फ्यू में काम किया और जिला उना में 500 जरूरतमंद परिवारों तक दवाई निशुलक पहुंचाने का काम किया विशाल हरोली के चांदपुर गाउं के रहने वाले हैं और दिल्ली में काम करते हैं लेकिन लौकडाउन के बीच जब वे उना में फस गए तो उन्होंने हिम्मत दिखाते हुए पुरशासन से लोगों की मदद के लिए उपस्चित रहने की बात कही जिसके बाद वे तहसीलदार उना विजेराय के संपर्क में रहे और ज़रूरत मंदों तक दवाईयां पहुंचाने का काम किया इस दौरान विशाल शांदिल ने करीब 13,000 किलोमेटर गाड़ी गुमाई तो वहीं घर घर जाकर दवाईयां भी दी विशाल के इस कारे की डी सी संदीब कुमार ने तारीफ की है उन्होंने कहा कि विशाल एक कोरोना योधा हैं जिन्होंने काफी मदद की है इस कोरोना काल के संकट के दौरान लगबग 45-500 लोगों को दवाईयां दी गई है जिसका सब्मिशन मैंने आज जी सी साब को दिया है इस दौरान पूरना डिस्टिक के अंदर हमने दौलपूर, चिंदपूर्णी, गगरेट, आम, इदर से रायपरमदान, बंगाना, दुलैड, सारे जितने एलियास कवर हो सकते हैं पूर्व उध्योग मंतरी कुंदीप कुमारना सत्तारूर भाजपा पर तीका हमला करते हुए इसे बरष्ट जनता पार्टी की संग्यादी है उन्होंने कहा कि जब-जब देश बिपरती से गिरा है और भाजपा को शाशन करने का मोका मिला है उस समय बरष्टा चार के कई मामले उजागर हुए है कारगे लियुद के समय कफन गोटाला सामने आया तो बैश्विक महमारी कोविड-19 के समय परदेश में पी-पी-ई-कट गोटाले के साथ सैनिटाइजर खरीद गोटाला सब के सामने है उन्होंने कहा कि इन मामलों की जाँच को अधिकारियों तक सीमित करके परदेश सरकार अपनी जिम्मेदारी से पीछे नहीं अड़ सकती उन्होंने इन गोटालों की जाँच हाई कोट के सिटिंग जैसे करवाने की मांग की है प्रदेश कुमार ने कहा कि स्वास्ते विवाग इस में मुख्यमंत्री के पास है और अगर नयतिकता दिखानी ही थी तो मुख्यमंत्री इस मामले में नयतिकता दिखाते हुए अपनी पर से स्थीपा देते लेकिन जिस परकार से इस मामने में बिजिलेंस जाच अधिकारियों के इर्टगिर्थ ही गूलती रही उससे ऐसा परतीट हो रहा है कि इन गोटालों के असली गुनेगारों को बचाने का प्रयास किया जा रहा है उन्होंने कहा कि परदेश में हुऊ गोटालों पर कॉंग्रेस चुप नहीं बैठेगी और जब तक परदेश सरकार इसकी जाच हाई कोट के सिटिंग जलसिक करवाने के अधेश नहीं देती तब तक कॉंग्रेस परदेश सरकार के खिलाब मोर्चे पर डटी रहेगी आज के लिए बस इतना ही घर पर रहें सुरक्षित रहें और देखते रहें आपका अपना वेब टीवी हिमाचल दस्तक दिल से दिमाग तक शुभरातरी